अर्विन केजरिवाल दे पत्नी सुनीता केजरिवाल नू मिले कलपना सोरेन सुनीता केजरिवाल नू बोदाया होसला चार खंड दे साबका सीम हेमन सोरेन दे पत्नी ने कलपना सोरेन एक्साइस पॉल्सी केस ते विच दिल्ली देख होर मंत्री तो पुछकेज केलाश गहलो तो तकरिपन पंच कंटे सवाल जवाब किसे एसे केस ते विच ग्रफतार ने अर्विद केज भीबार इंकम टेक्स ते नोटिस ते कांगरेस ता बड़ा दावा गहा कल राध सानू फिर मिले दो होर नोटिस कल आईटी ने कांगरेस तो पे जसीस तारां सो करोर दा डिमांड नोटिस कांगरेस ता इल्जाम विरोधियां दा दमन कर रही है बीजे भी पंजाब विच बंद किते जा रहे दो हो टोल प्लाजा लुदियाना तो बरनाड़ा रोड ते मुलापूर ते मेलक ना टोल होन जारे बंद सियम मान निकिता आयलान पट्याड़ा देविच जनम दिन ते केक खान देनाल दस साला बच्ची दी होई मौल ऑनलाइन ओर्डर करके मंगवाया सी केट पुलिस ने बेकरी मालक ते दर्श किता पर चाथ चन्रिगर देविच पीजी आई दे ओपरेशन थेटर देविच लगी अग हाथ से वेड़े अंदर चल रहा सी ओपरेशन मरीज नू तुरंद दूजे ओपरेशन थेटर किता गया शिफ्ट आमादवी पार्टी दे विदायक गोल्डी कंपोज दी शिकायत दे ऐफ़ यार दर्ज मलने विदेश दे नंबर तो कॉल आनदा किता सी दावा के हासी आमादवी पार्टी छटके बीजे पीवी शामिल होने दे लिए बनाया दबा पच्ची करोड तक किता गया सी आफ़र मुक्तार अंसारी दे पोस्ट मॉटम रिपोर्ट आई सामने हार्ट अटेक दसी गई मौद दी वजा घाजित पुर्दे कबरिस्तान दे विचे अंसारी नुकिता गया से पुर्दे खाक जलंदर दे विचे पुलिस ते बदमाशन दे विचाड़े कई राउंड फाइरिंग मुट पेड़तो बाद प्रेमाला होरिया दे विक्की गॉंडर गैंग दे चार बदमाश काबू छे पिस्तॉल ते कार्तूस दी वी रिकवरी गुर्दवारा नानक मत्ता दे विच बाबातर सेम सिंग दे कतल मामले दे विच एफ़ाई आरदर्ज गुर्दवारे दे प्रदान डेटायर डाईएस हरबंस चुग नामजद गुरु कर दे विच वड़के दो लुकाने बाबातर सेम नुशरया मारिया संगोलिया मी हनेरी ने फसला नुपचाया नुकसान खेतना दे विच विची पकण कंडे आई कनत किसाना नुचाड कटन दा स्तारे हा डर सुगवीर सिंग बादलने किसाना देली मौवजे दिकितिमा अतले साबका प्रदानमंत्री नरसी मारा आउसने चार उगिया शक्सियता नुणू मरन उप्रांत मिल्या पारतरतन राश्पती द्रौपदी मुर्बुने जिता देशता सरबुच नागरिक सन्मान कल लाल किशन अडवानी नू कर जाके करनगे सन्मान न्यूजेटीन पंचा भरियाना वेखे दर्शका दस्वागता है मैहा गगंदीप चोहान अर्विन केजरिवाल दे मंत्री तो पुछकीच खतम हो गई है एडी दफ्तर दे विच कैलाश गहलोत तो तकरीबन 5 कंटे तक सवाल जवाब किते गई ने कैलाश गहलोत तो तकरीबन 5 कंटे तक सवाल जवाब किते गई ने कैलाश गहलोत तो 5 कंटे पुछकिच किते गई और पुछकिच खतम होई है कैलाश गहलोत पुछकिच तो बाद बाहर निकले ने EDJ दफ्तर तो बाहर आए ने कैलाश गहलोथ दिली सरकार देविश कैमिनेट फंतरी कैलाश गहलोथ जिनलनों समन पेज़ के EDJ ने पुछकिस ते लिए सद्यासे और तकरीबन 5 कंटे दी पुछकिस तो बाद कैलाश गहलोथ EDJ दफ्तर तो बाहर आए कि अवास बिलकुल मेरे नाम पे लोटेड है लेकिन मैं आज भी और पहले भी अपने ही जो मेरा प्राइविट रेस्देन से वतिंकुन जी मैं वहां पे रह रह रहा हूं जिरे जो बच्चे हैं वो क्योंकि मेरा जो घर वसनुबुज में है वो डीपेस के बिलकुल सामने है और मेरी वाइफ ने और बच्चों ने वहां से शिफ्ट करने के लिए मना कर दिया था तो इसलिए ना मैं कभी जो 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 बंगलो है मेरे नाम पे जो लॉटेड है ना मैंने कभी वहां शिफ्ट किया और ना मैं कभी रहा वहां पर और विजे नायर वहां रह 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 थे य नहीं मेरा किसी से cross questioning आमना सानों नहीं कराएगा सब्सक्राइब क्या सवाल क्या थे वह मैं आप से शेयर नहीं कर सकता क्योंकि वो सारी confidential proceedings थे सब्सक्राइब क्या बला दुबारा बुला सकते हैं या पूरी दी तो किसी को कहीं बला सकते हैं आप पहले समन पर आज आ गए प्यम समन के बाद आए तो यह कहते रहे कि इल्लीगल समन है इल्लीगल जाच है आपको क्या लगता है आप पहले समन पर हाज़र हुए पुछताज के लिए यह यह सेकंड समन था पहला समन जो है वह जब असेम्बली में बजट सेशन चल रहा था उस टाइम आया था लगबग मेंकल से एक मीना पहले तो मैंने यही कहके समय मांगा था कि चूंकि अभी असेम्बली प्रोसीडिंग चल रही है और बजट का सेशन चल रहा है इसलिए क्योंकि काफी सारी चेजे होती है जो एक मिनिस्टर को जवाब देने पढ़ते हैं असेम्बली प्रोसीडिंग में तो वो तो वो कहके मैंने समय मांगा था और जब बिलकुल करते रहेंगे इसमें कोई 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 आ जाना चाहिए था इसके बारे में मैं कुछ नहीं कहना च जान चाहिए, सूनिता केजरी वाल्दा होस लाफ टाया चारेकर लेश साब का सीम हेम्जरी आ इसमें सिर्वालते में हेमंज ऑन तो वो ग्रफतार है और तो पहला सूनिता केजरी वाल्डे कलपना सिर्वालते मियर्ण छूरीण कोई जो घटना जार्खन में दो महीने पहले हुई थी वो यहां दिली में भी सेम घटना हुई है मेरे पती हेमन जी को भी जेल बेजा गया आज आ यहां पे अरविन सर को भी यहां पे जेल बेजा गया है तो जो परिस्तिती जो स्तिती हमारी जार्खन में है वही अब यहां दिली में भी हो गई है तो मैम से सुनीता माम से मिलने आई थी उनका दुखदर्द बाटने आई थी उन्हों ने भी अपने विथा सुनाई और हम लोगों ने यही मिलके प्रण किया है कि अब इस लडाई को हम लोगों को बहुत दूर तक लेके जाना है जिन्में मैम का भी साथ हमारे साथ रहेगा और हमारा पूरा जारकन भी अर्विंद केजरिवाल जी सर के साथ भी हमिशा रहेगा सुरेन जी आपोजीशन के एक बड़े नेता थे और गैर भारती जनता पार्टी राज्यों में एक अच्छी सरकार चला रहे थे प्रसिद्ध नेता थे उनको जिस तरीके से केंदर सरकार ने जेल में डाला वो सब लोगों ने देखा और उसके बाद अर्विंद केजरिवाल एक दूसरी राज्ये के मुख्यमंत्री को जेल में डाला गया तो कल्पना जी आज सुनीता केजरिवाल जी से मिलने आई थी और लगबग दोनों की स्थिती ऐसी ही है कि केंदर सरकार ने इन दोनों के जो हस्बेंड्स थे उनको जेल में डाला है और दोनों ने अपनी स्थ कि एक दूसरे के साथ बादचीत की एक दूसरे को हौसला दिया और बड़े अच्छे वातावरण में बादचीत हुई ते कल इंडिया गर्चोर दा शक्ति प्रदशन है कल राम नीला मैदान देविश इंडिया गर्चोर दी बड़ी रैली है ताना शाही हटाओ लोगतंतर ब उन वाले ने आई एंडिया एलाइंस कल राम नीला मैदान देविश शक्ति प्रदशन करन जा रहा है हाल फिलाहल देविश हो यहां सरगर्मियान नों लेकिए पूरे देश से इंडिया गठबंधन के जो प्रमुक घटक दल है उन सभी पार्टियों के प्रमुक लीडर कल इंडिया गठबंधन की ताना साही हटाओ लोगतंतर बचाओ यह जो रैली रामिला मैदान में होने जा रही है उसमें वो लोग पहुंच रहे हैं पूरे दिल्ली से अलग अलग हिस्सों से लोग इस रैली में सामिल होने के लिए कल दस बजे रामिला मैदान पहुंच रहे हैं और सभी लोग मिल करके जिस तरह से इस देश के अंदर लगातार बिपक्ष के निताओं को गिरफदार किया जा रहा है लगातार एजन्सियों के द्वारा उनको टार्गेट किया जा रहा है। और जिस तरह से यह तो हदी हो गई है कि एक चुने हुए मुक्ष मंत्री को आज किवल किसी के आरोपों के आधार पर उठा करके जेल में डाल दिया गया जिसके आरोप के आधार पर जेल में डाला गया उसको बेल दे दी गई और वो भारती जनता पार्टी को 60 करोन रुपे क जो है चंदा दे देता है तो यह जो पूरा खेल चल रहा है इसके खिलाफ कल इस रामबिला मैदान से पूरा देश भर से इंडिया गडबन के लीडर आ रहे हैं दिल्ली के लोग मिल करके अपनी आवाज बलंद करें गुल मिला करके अर्विंद के जरिवाल के गिरफतारी स जो इस देश में मुद्दे चल रहे हैं चाहे संबिधान हो चाहे लोकतंत्र हो चाहे अजनसियों का दुर्पयोग हो चाहे वो अलग-अलग तरह से लोगों के आवाज को बंद करना हो यह सारे मुद्दे देश के अंदर चल रहे हैं उन मुद्दों को ही देखते हुए ता झाल झाल लुद्याना दे होटल दे विच्च पुलिस ने रेड कितिया ये सदकारी दा पती विदेशी महिला दे नाल कापोग हो गया पुलिस ने मामला दे होटल दे विच्च पुलिस ने हाला कि अधिकारिया ने इस मामले दे चुपवट्टी हो गया चुप वट्टी होई है इस पूरे मामले नू लेके लुद्यान दे होटल दे विच पोलिस ने रेड किती सी रेकाईय सदिकारी दा पती विदेशी महिला दे नाले तराज योग हालत दे विच काबू की ताख है कर दो चुप पाइंते वेच पर दो फॉट्य थर्फिटिंग पर्चादए कीता है जे चिक अबर कि अप्रणा प्रद्रगी नवेस्टिकेशन दे तार दे तार दे चिए है कोई लेडिस सफ्राई कर दे सी एक की मामला है यह जी एक प्रद्रगी नेसी तारेजिए है सब पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है इम्मॉरल ट्रैफिकिंग दा ते इस ती जांच किती जा रही है रोहित गोड मेरे सायोगी मेंनाल इस फ़ले फोन लाइन ते मौझूद ने रोहित पुरा मामला की है आईए सदिकारी दा पती होटल दे विच फड़या गया है विदेशी महिला दे नाल इतराज यूग हालत दे विच किया है पुरा मामला जब तुल गजिमर अंजाज ने जना कि कल बेरात पुलिस नू एक इसकायत मिली सी इलाका वाक्या दी कि एक कोठी दे विच निजायस तो ते जड़ा जिस मुशशी जड़ा तंदा चाल रहा है ता उस चीनू लाएक ही कितने किते पुलिस पको एक रेड किती गे रेड दे जड़े इनक फीक जड़े लेर जड़े ने प्रकम ऀंड़ा किती खुलिस मुशा नूल ंगए तुलिस मुशशी प्रसन्ट भी एक इस चीजा नहीं पता है कि ज्मीठ घण। और गैकषरा बbaum ही लिडिया मुटव मिलेखें ovat कही है अउस्तेजर वाड पठालगी कि ¿तो रहों पठाला दिकरी कि अएक कर घृत इंचल भाड देगरां बुर्याओं 6. leader is company पिलिस ने अपने पक्खव कार्वाईवियी,μूलीस कितिutz मामला जजिकता गया औरभन्दी कार्वाई जडिया,पूलीस कितिटों बैदी किया ठीकुलिस प्रवेटि किति प्टिस ने प्टो प्टिस ने के पते पतना पाति ने वियोा जोएंट से जड़े हैंगे नहीं अनने अन्य ने साहस होगा उनने इस मामले पुरी जानकारी ज़ूर दिपर उनना पकों भी किसी पकों एचीजी पुष्की नहीं किती गई यदे मुखधोषी जड़ा पकड़ागे अगागा वा है अइस अधिकारी जड़ाइगा इस तो ए पर बेल भी मिल सकती है ते लाल पुलिस पुरे मामले दी जड़ी है उन अगे इंक्वारी होगी जो भी इस तत्त होंगे उननों अगे किता जओगा जी गजन बहुत शुक्रिया रोहित इस्तवाम जानकारी देली रोहित गौर्ड मेरे सहयोगी जानकारी देरेसन और लुध्याना दे होटल दे विचे लुध्याना दे कर दे विचे पुलिस ने रेड किती है तिते राज योग हालत दे विचे एक शक्स कुछ महिलावान दिन आल ठीसी जेजन दे वारे खुनतकारियां ने चुपटी होई अग निया है और हर्याना दे बाडी दे विचे किनरा नों बड़ी सोगात मिली कर दे विचे पोते दे जनमते दादे ने बड़ा तोफा दैता किनरा नों 15 लख रुपे दा प्लौट गिफ्ट कर दिता टे र वड चपी वार दे नाल जडा है गहे किंड़ा ने अपनी खुशिदा ईज़ार भी कि नभीट लिवारी से सपना नायक है मैं खुद गुरू हूँ अपने एरेकी और ये पापा है पोटे के ये पापा है और ये दोनों जनी भुवा हैं और ये छोरे की मुपी जी है ना और ये सबसे बड़ी दादी मा है और ये उनके पड़ोसी है इनने मुझे अपनी खुस होके आज के तारिक है? 29 तारिक को इनके घर में नाच ने आई बदाई माण ने आई तो मेरे जज्मान ने राजी होके पोते की खुसी में चाचा आपने क्या दिया? नहीं आप बताओ नहीं मैं नहीं बताओंगी आप अपने मुझे से बताओ इनने सोगज का पिलाट खुस होके पोते के ऊपर निछावर करके किंडरों को दान करा है सोगज का पिलाट पिलाट में में गाय घेस बांदोंगी तो बहस से बताओंगी ना बहस में चाहिए मैं लिया होंगी यह पापा तुमने भी खुस होके दिया ना और यह दोनों गुवा ने साहायता करी कि हाँ हमारे पापा पिलाट दे रहा लेज आपको सोके और वो दादी माएं वो मम्मी है दिया ना बेटी आप सबने मिलके और में इनको इतनी बदाईयां देती हो कि मेरे मालिक इनका परिवार जुग जुग बसे और येसी कोठिया इनकी 20 कोठिया बने और और जमीन बढ़े तुमारी मेरी दुआये तुमारी साथ रहे मेरे जजमान ने मेरा पेट भराए मैं इनकी सदा भारी रहूँगी